आपके प्रोडक्ट बेचने से आपकी सेल बढ़ाने तक। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
यूपी के प्रतापगढ़ जिले के साढ़े पांच लाख उपभोक्ताओं को अब प्रधानमंत्री गरीब अन्न योजना के तहत गेहूं नहीं मिलेगा, बल्कि चावल से काम चलाना होगा। दूसरे चरण में मिलने वाले राशन में भी गेहूं की मात्रा घटा दी गई है। अब एक यूनिट पर तीन किलोग्राम चावल और दो किलोग्राम गेहूं मिलेगा। जिले में गेहूं का आवंटन घटने के कारण विभाग ने मई महीने के राशन में उपभोक्ताओं को चावल अधिक मिलेगा। जिले में साढ़े पांच लाख उपभोक्ताओं को मई से सितंबर महीने तक सार्वजनिक वितरण प्रणाली की दुकानों से चावल अधिक मात्रा में मिलेगा, जबकि गेहूं की मात्रा घटा दी गई है। प्रतापगढ़ जिले में इस महीने में गेहूं का आवंटन घटा दिया गया है, जबकि गेहूं की भरपाई करने के लिए चावल की मात्रा बढ़ा दी गई है। प्रति महीने दो चरणों में उपभोक्ताओं को मुफ्त में राशन मिल रहा है। पहले चरण में प्रधानमंत्री गरीब अन्न योजना के तहत मिलने वाले राशन में अभी तक प्रति यूनिट पांच किलोग्राम राशन मिलता था, जिसमें तीन किलोग्राम गेहूं और दो किलोग्राम चावल होते थे। मगर मई महीने में गेहूं का आवंटन घटने से अब उपभोक्ताओं को एक यूनिट पर पांच किलोग्राम चावल मिलेगा। हालांकि राशन के साथ में चना, रिफाइंड और नमक मुफ्त में मिलता रहेगा, इसमें कोई कटौती नहीं की गई है। दूसरे चरण में पात्र गृहस्थी योजना के तहत मिलने वाले प्रति यूनिट राशन में अभी तक तीन किलो गेहूं और दो किलो चावल मिलता था, मगर मई महीने में उपभोक्ताओं को प्रति यूनिट दो किलो गेहूं और तीन किलो चावल मिलेंगे। जिले में वितरण की यह व्यवस्था सितंबर महीने तक ऐसी जारी रहेगी। सार्वजनिक वितरण प्रणाली की दुकानों से बंटने वाले राशन में ग्रामीण इलाकों में चावल की अधिक मांग होती है। दरअसल ग्रामीण इलाकों के अधिकांश परिवार चावल की खेती नहीं करते हैं, इससे उन्हें खुले बाजार से खरीदना पड़ता था, इसलिए वह कोटेदारों से गेहूं की बजाय चावल की अधिक मांग करते थे। नए आवंटन में चावल अधिक आने से अब उपभोक्ताओं की मांग आसानी से पूरी हो जाएगी। मई महीने में वितरण होने वाले राशन में उपभोक्ताओं को चावल अधिक मिलेगा। शासन से गेहूं का आवंटन कम होने के कारण उपभोक्ताओं को गेहूं कम मिलेगा। हालांकि उपभोक्ताओं को प्रति महीने मिलने वाली मात्रा में कोई कटौती नहीं की गई है। Bureau report, Market Times T V.
आपके कारोबार के लिए फंड और लोन जुटाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।